आज मैं बनाने वाली हूँ मटन बिर्यानी मटन ग्रेवी के साथ बिर्यानी कैसा बनाते हैं वह आज आपको बनाकर बताऊंगी चलो आप इसके इंग्रीडियांस देखते हैं थोड़ा सा ओईल सारे मसाले सामान को लेजिए गरम मसाला सामान को तोड़ासा गी तोड़ासा बठर अधरकला सुन पेश्ट तो कटी हुई प्यास और पलव पत्ता तोड़ासा मटन ग्रेवी उसके बाद एक ग्लास चामल को लीजिए एक गिनी में दालकर उसे तोड़ा सा पानी दालकर साइड में रख लीजिए उसके बाद एक कुकर को लीजिए स्टाव जलाकर कुकर को रख लीजिए उसके अंदर तोड़ासा आईल को दाल लीजिए पहले तोड़ा से गी को दालते हैं उसके बाद तोड़ा सा आईल को दाल लीजिए चाहे तो पहले आईल को दाल कर भी गीकर को दाल सकते हैं अई पहले गरम होने के बाद इलाची को दाल लीजिए उसके बाद लांग को दाल लीजिए वैसे ही सारे गरम मसाला सामान को दाल लीजिए चाहे तो और कुछ भी आप दाल सकते हैं काजीरा और कुछ भी आप दाल सकते हैं उसके अंदर किजापत्री सारे दालने के बाद पलाओ पता दाल कर दोड़े से बुन लेते हैं उसके बाद कच्छा मिल्षी को दाल लीजिए उसके बाद प्यास को डालकर अच्छे से बून लेते हैं इसे तोड़ा ब्राउन कलर आने तक बॉन लेजिए उसके बाद तोड़ा सा अधर अधर अधर्टन प्रेश्ट को दा लेजिए अच्छे से मिलाते हुए मून लेते रीजिए उसके बाद उसके अंदर मटन ग्रेवी को दालीजिए अधर्टन ग्रेवी को दालने के बाद तोड़ा सा नम्मक को दाल लीजिए अच्छे से मिलाते रही हैं इस अच्छे से मिलाने के बाद उसके अंदर चामल को दाल कर तोड़ा से मिलाग लीजिए एक ग्लास चामल के साथ दो ग्लास पानी को उसके अंदर दाल लेते हैं अच्छे से मिला लेते हैं इसके बाद अच्छे से मिला लेते हैं तीन विजिल आने तक इसे पका लेते हैं इसके बाद अच्छे से चामल के अंदर तोड़ा सा बटर को दाल कर उसके बाद कुकर कर राकन रखकर कर तीन विजिल आने तक पका लेते हैं जो लेते हैं तोड़ा देर हैं चोड़ देते हैं उसके बाद राकन निकाल कर देखो ए खाना अच्छे से पक गया है इसे तोड़ा सा मिक्स कर लीजिए दीरे दीरे से रेडी हो गया है मटन बिरियानी मटन ग्रेवी की बिरियानी अब इसे एक बावल में सरू कर लेते हैं कैसा लगा फ्रेंड्स मेरा मटन ग्रेवी की बिरियानी पलाओ अच्छा लगे तो लाइक करो शेर करो और सब्सक्राइब करो इसे आप जरूर ट्रै करियेगा अजये प्रेंड्स